सुरुमचंद हमारे साथ, स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो। हाँ नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार, बताइए।
सर मैं आपके जहाँ से गोंसिया मंगवाया था
हाँ।
तो अभी हो गया तो दस पंद्रह दिन मैंने लेते हुए उसको।
हाँ।
तो अभी थोड़ा मेरे को आराम है।
आराम है आपको?
हाँ फ़ायदा हुआ थोड़ा।
ठीक है, तो अब आपका सवाल क्या है?
आ, तो सवाल ये है कि उसको दो टाइम ही खाना या उसको तीन भी खा सकता हूँ तीन टाइम?
नहीं नहीं नहीं, दो ही टाइम खाएं भाई। देखो ये गौनसिया आपको असली मिल गया, फ़ायदा शुरू हो गया, लेकिन इसमें हम जल्दी नहीं कर सकते, जितना बताया इतना ही खाएं और दो ही टाइम खाएं प्लीज़। देखिए आपको जल्दी फ़ायदा चाहिए तो एलोपैथ है, आप साथ में ले सकते हैं, लेकिन ये रोज़ आना ज़रा सा फ़ायदा करेगा। आपको दिक्कत तो हो रही होगी कि ये धीरे धीरे फ़ायदा कर रहा है, लेकिन ये आप सुरक्षित बहुत हैं, ये नुकसान नहीं देता। जितना मैंने बताया, जितना आप खा रहे हैं, ये नुकसान नहीं देता। एक तो ये ना इसका लीवर पे असर होगा, ना किडनी पे होगा, ना पेट पे होगा। ये आपको बस ये है कि ये क्योंकि रॉ मटेरियल है, ये आप आपको असली मिल गया है और भगवान आपसे राज़ी है। ये ख़त्म होते होते आपके रोग से मुक्ति मिलना मुमकिन है।
तो बिल्कुल आपके रोग से मुक्ति आपको तभी मिलेगी जब आप नुस्खे अपना लेंगे। दर्शकों बिल्कुल आप ये बात समझिए कि जब आप कोई भी नुस्खा अपनाते हैं और आपको आराम मिलने लगता है, यानी कि कुछ-कुछ परसेंट आपको आराम मिलता है, तो समझ जाइए कि अब आने वाले समय में आप लोग रोग मुक्त होने वाले हैं। लेकिन धैर्य रखिए, तभी आप लोगों को आराम मिल सकता है। बाकी जिन कॉलर्स का कॉल अभी कार्यक्रम में नहीं लग पाता है वो हमारे हेल्पलाइन नंबर पर बात कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ से हैं शिवम, स्वागत है आपका।
जी हेलो।
हाँ जी।
हाँ हमें हकीम साहब से बात करनी थी।
जी जी कर लीजिए, मैं भी आपसे बात कर रहा हूँ, बताइए क्या सवाल है।
मेरी मम्मी के बारे में पूछना था साहब कि ना उनके हर जॉइंट में दर्द होता है, कंधे का, घुटना का, कोहनियों में।
हम्म।
तो ना वो लगभग दो साल हो गया। तो उसका उपचार
आपकी मम्मी की उम्र क्या है?
पैंतालीस वर्ष।
ठीक है।
अच्छा देखो बेटा, हम इसीलिए यहाँ बैठे हुए हैं कि जो लोग बहुत दिन से बीमार हैं और किसी सूरत फ़ायदा नहीं होता, उनकी हम कुछ मदद कर पाएँ। आप हमारी बात लिख लीजिए, और मम्मी बैठी हैं तो वो भी सुन लेंगे, लेकिन आप लिख लीजिए तभी आपको अच्छा लगेगा इलाज करने में। देखिए अलसी आप नहीं तो आपकी मम्मी जानती होंगी, अलसी एक तिलहन में से एक चीज़ है जो बहुत आसानी से मिल जाती है, बहुत सस्ती। अलसी ख़रीद लें, पाँच छः सौ ग्राम ख़रीद लें और साफ़ सूफ करके हल्का सा भून लें और पाउडर बना के रख लें। अलसी का तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ ग्राम जितना भी आप ले सकें, इसको हल्का सा भून के पाउडर बना के रख लें एक डब्बे में। और एक आता है गोंद स्याह। अच्छा देखो, मैं ख़बरदार कर रहा हूँ कि ये नकली बहुत मिलता है, असली लेना आपकी ज़िम्मेदारी है। नकली लिया तो मैं ज़िम्मेदार नहीं, लेकिन असली मिल गया अगर आपको सौ दो सौ ग्राम भी मिल गया तो आपकी मम्मी के रोग मुक्ति के लिए काफ़ी होना चाहिए, लेकिन असली लेना ज़रूरी है। पंद्रह सोलह रुपये रोज़ का इलाज है, एक ग्राम खाना है रोज़ाना। देखिए एक ग्राम पंद्रह या सोलह रुपये में आ जाता है, अगर महंगा भी हो तो। इसको पीस लीजिए, ये रॉ मटेरियल कच्ची कच्ची ही दवा है, गोंद है, काला कड़वा बहुत बुरा सा, लेकिन फ़ायदे में बहुत अच्छा है ये। इसको पाउडर बना लें और एक चम्मच अलसी का पाउडर और एक चुटकी या दो चुटकी इसमें ये गोंद स्याह मिला लें। ये चुटकी है ना, ऐसा आधा ग्राम तकरीबन मिलाना। और ये मम्मी को दो टाइम खाने के पश्चात पानी से या बग़ैर चर्बी के दूध से दिया करें। और मुमकिन हो तो ये ऐसा कुर्सी वाला बाथरूम का उनको लिए इंतज़ाम करिए, नहीं तो वो बहुत दिन में ठीक होंगी। पाँच छः महीने इलाज करें, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, इसी के साथ अगले कॉलर हैं, बात कर लेते हैं। राजू हैं, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
जी नमस्कार, बताइए।
मैं इंदौर से बात कर रहा हूँ।
हाँ।
मैं गवर्नमेंट कंपनी में क्लास वन ऑफिसर हूँ। मैं आपका रोज प्रोग्राम देखता हूँ, I am very impressed. और मैंने आपके हेल्पलाइन नंबर पे बात करके वहाँ से मेरा प्रॉब्लम बताया भी था, पर मैं हकीम साहब से बात करके उन्हें बताना चाहता था कि हकीम साहब मेरे को क्या डायबिटीज भी है, ब्लड प्रेशर भी है,
जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
हम्म।
पर लेकिन मैं दवाई लेता हूँ तो वो नॉर्मल है।
हम्म।
और मेरा ना दूसरा प्रॉब्लम न्यूरो प्रॉब्लम है, जिसमें मेरा ना चेकअप किया गया था, जिसमें मेरी पूरी बॉडी में वो करंट दे के चेक किया गया था कि कितना है, तो मेरा लोअर
हाँ।
हम्म।
और मेरा फुट ड्रॉप हो गया है दोनों पैरों का।
जी।
तो मतलब मेरे को ना चलने में भी प्रॉब्लम होती है, मैं सीढ़ियां पकड़ के चल सकता हूँ पर अपने आप सीढ़ी नहीं चढ़ सकता हूँ।
हम्म।
तो मेरे को सबसे बड़ी प्रॉब्लम बस फुट ड्रॉप की है, जो मैं चाहता हूँ कि वो कैसे ठीक होएगी।
ज़रूर आपको फ़ायदा मुमकिन है। देखिए, आप एक समझदार और ज़िम्मेदार इंसान हैं और ये जो आप दवा लेते हैं वो भी लेते रहें।
आपको लेना है गोंद सियाह, काला गोंद। ये काला गोंद अगर असली मिल जाता है तो आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम लीजिए आप इसे। देखिए, जैसे अभी आप फ़ोन सुन रहे थे, एक साहब कह रहे थे जल्दी से फ़ायदा हो जाए तो तीन ग्राम तीन बार खा लें, तो ऐसा नहीं करें। ये कुदरती है ये चीज़ कि इसकी एक मिकदार है, कब खाना है, कितना खाना है, किस चीज़ से खाना है, इसी को हिकमत कहते हैं। तो आधा आधा ग्राम गोंद आप असली लेना ज़रूरी है, नकली भी बहुत मिलने लगा है। नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद बस आधा आधा ग्राम खाएं और भगवान से खूब मदद मांगें। आप एक ज़िम्मेदार ओहदे पर हैं, मैं भी दुआ करूंगा कि आपको फ़ायदा हो जाए। और डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर के लिए एक आता है जैतून का सिरका, चाहें तो वो भी शुरू करें। दो बार नहीं तो एक बार तो ज़रूर लें, रात को सोते समय पानी में मिलाकर तीन चम्मच, तो आप स्वस्थ ज़िंदगी गुजार सकते हैं। डायबिटीज़ को मुकम्मल फ़ायदा तो होता नहीं है, लेकिन डायबिटीज़ से होने वाले नुकसानात को ये जैतून का सिरका रोक लेता है। और वो दवा भी खाएं और ब्लड प्रेशर से निजात भी मिल सकती है अगर आप पाँच सात महीने लगातार इसको इस्तेमाल करें। मुझे बड़ा अच्छा लगेगा कि आपको फ़ायदा हो जाए और आप फ़ोन करके हमें बताएं, तो हम एक ज़िम्मेदार और समझदार लोगों से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होते हैं जब वो उनका कॉल आता है। इंदौर से बहुत और कॉल भी आते हैं। हमारे कर्नल वर्मा एक बहुत बड़े ऑफिसर हैं, कर्नल मिलिट्री में रिटायर, उनका भी फ़ोन आता है। तो कभी गया नहीं इंदौर, लेकिन वहाँ से अच्छे लोगों के फ़ोन आते हैं।
जी, तो बिल्कुल आपने जिस तरीके से हमारे ऊपर विश्वास दिखाया है तो हम चाहेंगे कि आप जल्द से जल्द ये नुस्खे अपना लीजिएगा और रॉ मटेरियल आप असली ही लीजिएगा, क्योंकि मार्केट में इस वक्त नकलचियों की भरमार हो चुकी है। बहुत सारे रॉ मटेरियल अब मार्केट में उपलब्ध हैं जो कि बिल्कुल नकली हैं। तो इन सारी चीज़ों से बस आपको बचना है। कोई भी रॉ मटेरियल आप मंगवाना चाहते हैं तो हकीम साहब की कंपनी से आप मंगवा सकते हैं। बात नेक्स्ट कॉलर से, उत्तराखंड से हमारे साथ हैं। स्वागत है आपका।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार, तेज आवाज में बात कीजिए।
डॉक्टर साहब को नमस्कार।
जी
जय हिंद सर, बताइए क्या सेवा?
मेरी समस्या है जी, मुझे पंद्रह बीस साल से डायबिटीज है
हम्म।
और उसकी वजह से मेरे घुटनों से नीचे पैरों में सुन्नपन है।
हम्म।
चप्पल पहनता हूँ तो चप्पल उतर जाती है, पता नहीं चलता, गर्म ठंडे का पता नहीं चलता और कुछ चुभ जाता है तो पता नहीं चलता।
जी।
इसके बारे में बताएं क्या करना चाहिए मुझे।
आपकी उम्र क्या है?
उम्र लगभग पचपन साल है जी।
ठीक है जी।
अच्छा देखिए भाई, ये सुनपन डायबिटीज़ की वजह से नहीं है मेरे अनुभव के अनुसार। ये तो नसें कमर में हमारे डिस्क में दबी रहती हैं, उससे सुन होते हैं। सुन भी होते हैं, दर्द भी होता है, खिंचाव भी होता है और जलन भी होती है। ये चार कैफियत जिसको भी होती है वो कमर में नसें दबने से होती है मेरे अनुभव के अनुसार। इसके लिए देखिए गोंद स्याह लीजिए अगर असली आप ले सकते हैं, आधा ग्राम सुबह आधा ग्राम शाम, नाश्ते और खाने के पश्चात खाया करें। और वेस्टर्न टॉयलेट का यूज़ करें। ये कुर्सी वाला जो शौचालय होता है इसका यूज़ करना ज़रूरी है ऐसे मरीज़ के लिए। और डायबिटीज़ के लिए जो दवा खाते हैं खाते रहें। उसके साथ में आप अगर जैतून का सिरका लेते हैं तो ये आपके लिए बहुत मुफीद है। ये आपके जीवन भर मदद करता है और वो नुकसानात जो दवाओं से पहुंचते हैं, डायबिटीज़ से पहुंचते हैं, उनको रोक लेता है और डायबिटीज़ में भी बहुत कंट्रोल करता है। दवा वो भी लीजिए जो डॉक्टर ने दी हुई है और गर्म पानी पाँच बार की पिया करिए। और अगर आप सेहतमंद हैं, चल सकते हैं तो धूप में चला करें और नहीं चल सकते तो धूप में बैठ जाया करें एक घंटा, और आप पूरा जीवन सेहत के साथ, तंदुरुस्ती के साथ गुजार सकते हैं।
जी, बाराबंकी से हैं इंदिरा तिवारी जी, स्वागत है आपका। हेलो।
हाँ मैं सुन रही हूँ। हाँ
जी बताइए, सवाल कर लीजिए।
तो हाँ तो हमारा सवाल है कि मैं हाँ हाँ तो हकीम साहब हाँ हकीम साहब से बात कराइए।
जी हो रही है आपकी, मुझसे बात हो रही है, बताइए।
हाँ हाँ हाँ।
आप टीवी ना सुने, मुझसे बात करिए।
हाँ तो वो हमारे ब्रेन हेमरेज हो गया था
हम्म
हम्म।
तो हम वो जो सिर हिलाने वाला काम बताते हैं तो हम करते हैं तो और ज़्यादा दर्द होने लगता है।
हम्म।
मेरा पीठ के ऊपर मेरा दर्द होता तो हम ऐसे ही करने लगे थे तीन तीन मिनट। तो अब आप बताइए किया करें कि ना करें?
ठीक है।
जी।
अच्छा देखिए, ब्रेन हेमरेज के लिए ये एक्सरसाइज नहीं है, ये उन लोगों के लिए जिनके दर्द होता है आ, सर में या मोढों में या सर्वाइकल जिनको है उनके लिए है। ब्रेन हेमरेज वाले तो जैतून का सिरका पिया करें, तीन चम्मच दिन में खाने के बाद, तीन चम्मच रात में पानी में मिला के, तो उनको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, अगले कॉलर हैं बुलंदशहर से देवेंद्र जी, स्वागत है आपका। हेलो।
नमस्कार मैडम।
जी नमस्कार।
जी मैडम एक प्रॉब्लम थी।
जी।
जी।
जी दांत जाती है। इसके लिए क्या
कितनी आयु है आपकी?
तैतीस वर्ष।
ठीक है। जी।
और देखिए आप लीजिए धनिया, आंवला, सूखा हुआ धनिया, सूखा हुआ आंवला, और आपको लेना है, आपको लेना है इसबगोल की भूसी और गोंद मोरिंगा सफ़ेद। ये चार चीज़ें सौ सौ ग्राम खरीद कर पाउडर बनाएं और आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम दूध में या पानी में मिलाकर खाएं तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, तो फ़ायदा आपको तभी होगा जब आप इन बातों को फॉलो करेंगे जो हकीम साहब ने आपको बताए हैं और वैसे ही नुस्खे आप बनाएंगे जैसे कि आपको बताए गए हैं। कोई भी अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, क्वेरी करना चाहते हैं, हेल्पलाइन नंबर पे दर्शकों आप लोग बात कर सकते हैं, जहां पे आपकी बात होती है हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर से। यूपी से हैं अमित, स्वागत है आपका।
हेलो।
हाँ जी,
जी मैम नमस्कार।
नमस्कार।
मैम हकीम जी से बात हो जाएगी?
जी हो रही है, बताइए अमित।
जी सर नमस्कार।
आदाब।
सर वो हमारे जो पैर के अंगूठा है
हम्म।
उसकी जो उंगली है वो मतलब हमेशा पक जा रही है दो तीन साल से। दवा करा रहे हैं ठीक हो रहा है फिर वह पक जा रहा है उसमें से पस भी निकलता है।
ठीक है।
और फिर वो अंगूठा का मतलब कोनी जो है वो कटवा भी देते हैं लेकिन फिर बाद में वही प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म।
किनको है प्रॉब्लम?
ये मुझी को है।
तो क्या गैंगरिंग बताया है?
क्या हुआ सर?
क्या मर्ज बताया डॉक्टर ने?
वो दवा कहते हैं इन्फेक्शन है खून में तो फिर इन्फेक्शन का दवा भी खाते हैं तो फिर नहीं सही होता है।
अच्छा, आपकी आयु कितनी है?
मेरी आयु सर सिक्सटीन ईयर है।
अरे बहुत कम उम्र है आपकी। तो देखिए बैंडेज तो आपको करवानी है, रोज़ाना बैंडेज तो करवानी है। और देखिए हल्दी आपके किचन में है और ये हल्दी दो चुटकी लें, ठीक है। और ये सोडा खाने का आपके किचन में है, वो एक चुटकी में जितना आए, ये दिन में एक बार दूध से खा लिया करें। और बाकी सारा इलाज आप अपने डॉक्टर का करें। बैंडेज वक्त पे होनी चाहिए, रोज़ होनी चाहिए, और अगर दो बार भी करनी पड़े इसको तो कर सकते हैं। और ये एक बार रोज़ाना खाया करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है।
जी।